कि जब भगनवान बुद्ध को भंगी बुद्ध को भगवा को सुगत को तथागत को भगवान को या भागवान को जब ग्यान प्राप्त होने वाला था तो उससे कुछ समय पहले जहां बोधी ब्रेक्ष के नीचे यानि पीपल के पेल के नीचे जहां उन्होंने ध्यान लगाया था साधना की थी विपसना की थी मेडिटेशन की थी और ग्यान को प्राप्त किया था तो वहां उन्होंने अपने लिए कुछ खाने का सामान भी खटा किया था और जब वो आसन पर बैठने वाले थे तो वहाँ एक व्यक्ति जा रहा था जिसने उनको थोड़ी सी कुस दी थी कुस का मतलब घास होता है जो नौक वाली घास होती है उसको कुस बोलते है तो थोड़ी सी उनको कुस दी थी उस कुस का उन्होंने आसन बनाया था यानि घास का आसन बनाया था बैठने के लिए जंगल था वहाँ तो क्योंकि अगर आपने बौध गया देखा हो 200 और 100 मीटर के बीच में वो रहा होगा वहाँ से. तो वहाँ जंगली जंगल थे चारो तरफ, क्योंकि पानी पास में बैता था, तो जंगल होना सुभाविक है. तो घास पर वो आराम से बैठे, इसलिए उसको कुस आसन बोलते हैं. वो कुस आसन आज भी वहाँ पर देखने को मिल जाता है. उस घास का तो नहीं है, बगर लोग बना कर रख देते हैं. वो जो कुस है, कुस का एक, कुछ लोगों का कुस वहाँ भी बोलते हैं. कुस वहा. कुस वहाँ का मतलब ऐसा लगता है, जैसे घास को काटने वाले या घास को लाने वाले लोगों को कुस वहाँ बोलते हैं. मगर कुस वहाँ उनको नहीं बोला जाता, जो घास लाते हैं या घास को काटते हैं. जो कुसी नारा जगे है, यहाँ शेशब्द का अस्तमाल नहीं हो रहा है, सैका हो रहा है, जो कुशी नारा है, अभी तो उसको कुशी नारा बोलते हैं या कुशी नगर बोलते हैं, नगर वो कुशी है, कुशी नारा जो जगे है, वहाँ पर लोग रहते थे, उन्हों लोगों को मल बोलते थे, तो कुशी नारा में कुश वहाँ लोग नहीं रहते थे कुश वाहा नाम बाद में पड़ा क्योंकि वाहा का मतलब होता है लीडर वाहा का मतलब होता है नायक वाहा का मतलब होता है मुखिया या वाहा का मतलब होता है जो पत्थ परद्शक हो जो रास्ते को दिखाता हो और अगर इसमें नय लगा दें कुशवाहन तो घास को ले जाने वाला वहन हो गया मगर ये वह है कुशवाह तो कुशवाह का मतल़ हुआ कि जो लोग कुशी नगर में रहते थे वो माग दर्शक थे पत्थ परद्शक थे और रासा देखाने वाले लीडर थे नेता थे जो मल थे मल आपने सुना होगा मल युद्ध होता था और मल जो युद्ध होता था वो आज की डेट में जो कहा जाता है कि पहलवानों के बीच में मल युद्ध होता है मगर उस समय ऐसे युद्ध नहीं हुआ करते थे उस समय ग्यान के प्रग्या के और समझ के युद्ध हुआ करते थे जिसको मल युद्ध का बोलते हैं उनको बोलते थे मल धम युद्ध यानि कि धम में कौन कितना पारंगत है इस बात का वो बढ़ाते थे एक दूसरे से चर्चा करके एक दूसरे से वाद विवाद करके कमियों को दूर करके और एक दूसरे का ग्यान बढ़ाते थे ग्यान बढ़ाने का यही एक तरीका था क्योंकि ना तो कागस था ना पैन था, ना कंप्वूटर था ना मोबाइल था, ना कोई सलेट थी ना कोई बत्ती थी और ना ही अक्षर थे, अक्षर भी तब तक नहीं बन पाये थे और थे भी तो बहुत छोटे-छोटे से जो इमोजिन में जैसे आजकल आते हैं जैसे आजकल के चिन होते हैं वैसे करके वो आईकोन में थे तो मल युद होता था मल धम युद ताकि वो धम को आगे बढ़ा सकें यह जो सब्द है कुश आपने अगर ध्यान दिया हो तो कुश जो लोग थे यानि जो मल्ला लोग थे वो बहुत जादा पारंगत थे इसलिए उनके नाम से कुसल पढ़ा यानि कि आप कुसल छेम जो पूसते हैं यह कुश वहीं का है कुशल छेम का मतलब है कि कुश माने उसके जो इस्तिती थी वहाँ की और छेम माने शांती यानि कि जो कुशल माने निपुड था जो उसमें वो निपुड थे और जिसमें वो वहवार में बहुत तेज थे और छेम माने शांती यानि कुशल छेम कैसी है, कुशल खेम कैसी है, बेसिकली शान्ति को पाली में खेम बोलते हैं, तो खेम का बाद में छे बना दिया, तो कुशल छेम हो गया, ये कुशलता आपने बहुत ज़्यादा देखी होगी, कुशलता जो आता है सर्दों ये वहीं कुस लोगों से आता ह कुस लोग का मतलब है जो वैवार में बहुत जादा कुसलते उनको कुसलता बोला जाता है ये जो मल जो लोग हैं कुसी नारा के नारा का मतलब शहर भी होता है ये जो मल लोग थे कुसी नगर के ये इन मल लोगों की एक बड़ी खास बात थी ये हम ऐसा निशब्द रहते थे जो इनके मुख्या थे निशब्द का मतलब है मौन रहते थे बोलते नहीं थे मौन रहने की परंप्रा विपस्टना के अंदर बहुत मुख्य है अगर आपको ध्यान लगाना है अगर आपको विपस्टना में कुछ प्राप्त करना है रहते थे, निसद रहते थे, इसलिए इन में बाद में कुछों का नाम निसाद भी पड़ा, निसाद जब बाद में शे शब्द आ गया, शटकोन वाला आ गया, तो इसको निसाद भी बोलने लगे, तो मल या कुसवाहा या निसाद ये तीनों एक ही सब्द हैं, और इन तीनो में जो बूंद आती है, उसको लव बोलते हैं, पाली भासा के अंदर और हिंदी भासा के अंदर, लव कुस का मतलब है, घास के उपर जो ड्रॉप होती है, जो बूंद होती है पानी की, उसको लव बोलते हैं, इसलिए हम ऐसा लव के साथ में कुस चलता है, और कुस के साथ में लब चलता है ये एक छोटे सा साधरानस सब का मतलब होता है धन्यवाद मतलब होता है झाल